नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी Geography की जो फोर्थ वीडियो उसको कंटिन्यू करते हैं। पिछली तीन वीडियो के अंदर हमने जैसे जाना था कि भारत की लोकेशन क्या है, भारत के पर्वत, दर्रे, लेक्स ये कहाँ कहाँ पर हैं, साथ ही साथ भारत के कितने राज्यों की सीमाएँ दूसरे देशों के साथ लग रही हैं, कितनी टोटल सीमा रेखा है भारत की, तटीय रेखा क्या है, ये सारी चीज़ें हमने प्रीवियस तीन वीडियो के अंदर हमने देखी हैं। और आज हम अपनी इस फोर्थ वीडियो के अंदर हम देखने जा रहे हैं भारत की मृदा यानी मिट्टी, सॉइल। ओके, इनके अंदर हम क्या कर रहे हैं, जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम उनको कर रहे हैं। और आप आसानी से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। कैसे भैया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा आप लोगों को टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां से इसकी, इस वीडियो की पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी। तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये जो वीडियो है उसे। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कि ऊंचे क्षेत्रों में जो लेटराइट मृदा की रचना होती है वो किस प्रकार की होती है? वो क्षारीय होती है, वो लवणीय होती है, वो अम्लीय होती है, वो संतुलित होती है। तो इस, ये जो क्वेश्चन है वो SSC 2018 के मैट्रिक स्तर के ऊपर पूछा गया था 2008 के अंदर। यहाँ पर आपके सामने ये एक मैप भी लगा रखा है जिसके अंदर आपके सामने लिखा हुआ है ना, ये फॉरेस्ट एंड माउंटेन सॉइल होगी, ये सॉइल है सारी, मेजर सॉइल्स टाइप है हमारे भारत में। अच्छा, रेड सॉइल का एरिया बना रखा है, ब्लैक सॉइल का, एलुवियल का, लेटराइट का। तो लेटराइट का आप एरिया देखेंगे ना, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा, यहाँ पश्चिम घाट में, थोड़ा बहुत पूर्वी घाट के अंदर, पश्चिम बंगाल में, मिजो, मेघालय के अंदर, यहाँ पर असम में, तो यहाँ पर भी होती है, थोड़े बहुत महाराष्ट्र के अंदर भी है। ओके, तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपके सामने अम्लीय। तो ऊंचे क्षेत्रों में जो लेटराइट मिट्टी होती है वो अम्लीय प्रकार की होती है। और ओके, लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता कैसे है? लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है बहुत ज्यादा बारिश होने के कारण जो मिट्टी है वो कट कट के दूसरे क्षेत्र में आ जाती है, उससे लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है। और जब ये लेटराइट मिट्टी दूसरे क्षेत्र में जाती है तो वहां पर जो मतलब कि सूखने के कारण ये चट्टानी रूप हो जाती है, यानी वहां पर मौसम कैसा होगा, दूसरे क्षेत्र में ड्राई होगा, ड्राई होने के कारण यहाँ पर मिट्टी कैसी हो जाएगी, चट्टानी, मतलब कि एक तरीके से पत्थर रूप ले लेगी। और इस मिट्टी का जो विस्तार है पूरे भारत में 1.2 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और ये मिट्टी कहां कहां पाई जाती है भाई, पूर्वी और पश्चिमी घाट के क्षेत्रों में तो है ही, राजमहल की पहाड़ियों में भी है, दक्षिण महाराष्ट्र के अंदर भी है, और ये केरल के अंदर, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, इनके राज्यों, इनके जिलों में भी पाई जाती है। साथ ही साथ मेघालय और झारखंड का संथाल परगना के अंदर भी ये मिलती है। क्लियर? तो ये होगी लेटराइट मिट्टी, किस प्रकार की होती है ऊंचे क्षेत्रों में, अम्लीय प्रकार की। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, सेकंड क्वेश्चन कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य में लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। आपके सामने यहां पर मैंने आप लोगों को बताया ही है कि कौन कौन से राज्यों में पाई जाती है। तो देखिए जरा, केरल, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, कौन कौन से आएंगे? अरे महाराष्ट्र तो आपने पढ़ा ही था, कहाँ है यहाँ पर महाराष्ट्र? महाराष्ट्र का जो दक्षिण भाग है ये रहा महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र ये रहा। ओके, उत्तर प्रदेश पढ़ा क्या? नहीं नहीं, हमने उत्तर प्रदेश तो यहाँ पर कहीं पढ़ा नहीं। अच्छा, केरल पढ़ा क्या? हाँ भाई, केरल तो पढ़ा है। क्या राजस्थान पढ़ा? नहीं, राजस्थान भी नहीं पढ़ा। तो ए एंड डी इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके सामने सेकंड क्वेश्चन का। सीपीओ के अंदर 2015 के अंदर क्वेश्चन ये पूछा गया था। क्लियर? तो इसका आंसर हो जाएगा ए एंड डी।
थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए लेटराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? एक तो आप ये देख लीजिए कि भारत की सोइल जो होती है वो कितने प्रकार की होती है, alluvial, black, red and yellow. देखिए रेड को ही येलो कहा जाता है। लेटराइट सॉइल, एरिड यानी जो रेगिस्तान के अंदर पाई जाने वाली जो मिट्टी होती है, शुष्क मिट्टी, सलाइन और एल्कलाइन सॉइल होती है, पेटी एंड मार्शी सॉइल होती है, फॉरेस्ट एंड माउंटेन सॉइल होती है। क्लियर, ये आठ प्रकार की सॉइल में वर्गीकरण, मतलब कि मिट्टी के अंदर वर्गीकरण किया गया है भारत के अंदर। अब पूछा गया कि लेटराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है। अभी थोड़ी देर पहले देखा ना कि लेटराइट मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है। देखिए बारिश होगी, भारी वर्षा होने के कारण मिट्टी कहाँ पर बह के चली जाएगी, दूसरे से दूसरी जगह बह के चली जाएगी और वहां पर ये इसका निर्माण हो जाएगा। तो आर्द्र और शुष्क जलवायु वाले उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में ये जो मिट्टी है वो पाई जाती है। SSC एफसीआई 2012 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्लियर। और इस मिट्टी के अंदर लोह और एल्यूमिनियम बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर होता है। पूछा जाता है कि देखिए कौन से एरिया के अंदर पाई जाती है, यानी कैसा कैसा होना चाहिए जलवायु के रूप से, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र हो गया, आर्द्र और शुष्क हो गया, ध्यान रखना इस चीज का। और इसमें क्या क्या पाया जाता है, लोह और एल्यूमिनियम बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर पाया जाता है। फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए जो जो पर्वतीय स्लोप होते हैं, जो हिल स्लोप होते हैं, वहां पर मिट्टी कटने का खतरा होता ही होता है। देखिए यहाँ पर मिट्टी, ये जो पर्वतीय क्षेत्र है, यहाँ जब पानी आता है तो अपने साथ जो जो पानी है, जो नहर, जो नदी है, वो अपने साथ मिट्टी बहा कर लेके आ जाती है। तभी आप देखते हैं ना ये जो मैदान का निर्माण होता है यहाँ पर। तो ये पूछा गया है कि जो जो हिल स्लोप होते हैं ना, तो वहां पर अगर मिट्टी, जो मिट्टी अपरदन है वो किस प्रकार से उसे नियंत्रण किया जाता है, मिट्टी को कटने के से किस प्रकार से बचाया जाता है, क्योंकि वहां पर खेती की जाती है। अब खेती की जाती है तो वहां पर अगर पानी ऐसे आएगा तो वो पूरी की पूरी फसल बर्बाद कर देगा। तो वहां पर किस तरीके की जो है वो नियंत्रण किया जाता है वहां पर। तो एक तो सोपान भी है, सोपान काफी ज्यादा प्रचलित है। सोपान मतलब कि इसके अंदर सीढ़ी नुमादार जो है वो खेती की जाती है, लेकिन इससे भी बेटर होता है समोच रेखीय जुताई। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। तो SSC स्नातक परीक्षा के अंदर 2010 के अंदर ये पूछा गया था, तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा समोच रेखीय जुताई, इस जो यहाँ पर हिल स्लोप के अंदर ये की जाती है। क्लियर। और सीढ़ीनुमा खेत बनाकर यहाँ पर समोच रेखीय जुताई की जाती है। सोपान के द्वारा भी होता है, परंतु ये जो चीज है समोच है वो बेटर है किससे, जो समोच है वो बेटर किससे, सोपान से। क्लियर। यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया कि भारत के जो उत्तरी मैदान की मृदा है, जो मिट्टी है, वो सामान्यतः कैसे बनती है, कैसे बनी हुई? मैंने बताया ना कि देखिए ऊपर से जैसे आप देखते हैं ना कि गंगा नदी आ रही है तो गंगा नदी अपने साथ बहुत सारे सेडिमेंट्स सेडिमेंट्स लेके लेके आ जाती है और उसको जो है वो उत्तर प्रदेश यहाँ पर जो है वो फैला देती है। तो यहाँ पर जो है एक मैदान का भाग बन जाता है, मैदानी भाग बन जाता है। तो यहाँ पर आपने देखा तो मिट्टी, यहाँ पर जो मैदानी निर्माण हुआ कैसे, एक तरीके से मिट्टी का आना, मिट्टी के ऊपर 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 से कट के आना, जिससे क्या होता है कि यहाँ पर मैदानी भाग बनता चला जाता है। तो आपने देखा यहाँ पर तलोचन द्वारा, ठीक है, तलोचन का मतलब कि मृदा अपरदन के कारण एक तरीके से जो है मिट्टी का जो यहाँ पर मैदानी भाग का निर्माण होता है। तो बी इसका आपके सामने आंसर हो जाएगा।
2011 के अंदर पूछा गया था वो SSC के अंदर। सेम टू सेम यहाँ पर आपके सामने जो सोइल है उसके टाइप मैंने जो जहाँ जहाँ पर जिस प्रकार की सोइल पाई जाती है वो यहाँ पर लगा रखे हैं। तो इसे जो मैप से हम क्वेश्चन करते हैं ना तो बहुत आसान हो जाता है हमें याद रखना कि कौन सा कौन सा एरिया आता है, क्योंकि इमेज रहती है ना हमारे दिमाग में। क्वेश्चन पूछा गया कि कपास के उत्पादन के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है। देखिए कपास के उत्पादन के लिए सबसे अच्छी मिट्टी होती है काली लावा मिट्टी, जो होती है ना वोल्केनिक इरप्शन के कारण जो मिट्टी बनती है, बेसाल्ट, बेसाल्ट के कारण यहाँ पर जो मिट्टी बनी हुई होती है, बेसाल्ट होता है इसके अंदर, तो काली मिट्टी का निर्माण होता है। और काली मिट्टी देखिए यहाँ पर पाई गई है, यहाँ पर हो गया गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, तो ये एरिया है यहाँ पर। और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपसे कोई पूछे ना कि कपास सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, तो ये महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश, यही एरिया निकल के आते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो ना तो ब्लैक सॉइल जो है वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा मात्रा के अंदर है। क्लियर? तो यहाँ पर सिक्स्थ के अंदर आपका आंसर हो जाएगा ए, काली लावा मिट्टी जो है वो कपास के लिए काफ़ी उपयोगी है। अच्छा, पूछा जाता है कि इस क्यों उपयोगी है, क्योंकि इसमें जो, जो मिट्टी है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो जल को धारण कर सकती है, क्षमता रखती है अपने अंदर वाटर को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी होती है। इसके अंदर वायु संचारण भी काफ़ी ज़्यादा होता है, इस कारण जो है वो कपास के लिए काफ़ी ज़्यादा उत्तम मिट्टी मानी जाती है। और भारत के अंदर अव्वल दर्जे पे यही क्षेत्र रहता है कपास के उत्पादन के अंदर। सेवंथ क्वेश्चन पे चलते हैं। सेवंथ क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से वह फसल कौन सी है जो जलोढ़ मिट्टी में उगती है और जिसके लिए प्रचुर मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है। जहां पर सबसे ज्यादा पानी हो जाए ना, पूछा जाए कि पानी सबसे ज्यादा कौन सी फसल में आता है, तो भैया वो है चावल। चावल के लिए सबसे ज्यादा पानी की आवश्यकता होती है। और आप देखेंगे ना तो भारत में सबसे ज्यादा चावल, फिर वीट, इसकी जो है वो मेजर क्रॉप यहाँ पर लगाई हुई है। अब यहाँ पर आप एरिया देख लीजिए, जो चावल का एरिया कहाँ कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश हो गया, यहाँ पर पश्चिम बंगाल का एरिया हो गया, यहाँ पर जो है वो ईस्टर्न घाट हो गया, थोड़ा बहुत वेस्टर्न घाट भी हो जाता है, यहाँ पर आ जाता है एरिया। तो यहाँ पर जो वो चावल की खेती काफ़ी ज़्यादा की जाती है, क्योंकि यहाँ इसमें पानी की बहुत ज़्यादा मतलब कि रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर आपको पता है तटीय रेत, तटीय इलाके हैं, तटीय इलाके होने के कारण यहाँ पर पानी की कमी होती नहीं है, चावल की खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त स्थान हो जाते हैं ये। ओके, तो यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने सी। एट्थ क्वेश्चन पूछा गया कि लोनी और क्षारीय मृदा का भारत में एक और नाम भी है। काफी बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक मृदा जो है वो उसे किस नाम से पुकारा जाता है, दूसरे दूसरे उसके नाम से भी पुकार लिया जाता है, तो वहां पर आपसे पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर कल्लर, लोनी और क्षारीय मृदा का भारत में उसे कल्लर भी कहा जाता है। और यह कहाँ कहाँ मिलती है, देखिए लोनी और क्षारीय मृदा जो है वो राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र के जो ड्राई इलाके हैं ना वहां पर ये पाई जाती है। ये जो है वो अनुपजाऊ क्षेत्र होते हैं और इनको रेह, कल्लर, उसर, राकर, धुर, कर्ल और चौपान के नामों से भी जाना जाता है। काफी इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि नाम जो है पूछ लिए जाते हैं आपके सामने ये कि लोनी और क्षारीय मृदा को क्या कहा जाता है, एक और नाम पूछ लिया तो आपको जो नाम है उनके याद रखने हैं कि कहाँ कहाँ पर कौन से मिट्टी है, वहां पर उसको किस किस नाम से जाना भी जाता है। तो ये सारी चीजें जो होती हैं वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती हैं। फिर से बता रहा हूँ कि आप लोगों को जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करना ना भूलें भैया, शेयर कर देना।
नाइन्थ क्वेश्चन पे आते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन जो है वो है व्यर्थ भूमि के अंतर्गत अधिकतम क्षेत्र वाला राज्य, यानी वेस्ट लैंड कहां पर है भारत के अंदर, ये पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया है SSC सीएचएसएल के अंदर 2012 के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था। यहां पर इसका आंसर हो जाता है डी, जम्मू कश्मीर में। तो एक जब अपने जो एटलस आता ना, एटलस के अंदर 2019 का आंकड़े दिखाए गए जिसमें बताया गया कि वर्ष 2015-16 में सबसे ज्यादा वेस्टलैंड के अंदर जम्मू कश्मीर आता है, जहां पर एक लाख पिचहत्तर हजार छह सौ सत्तानवे पॉइंट जीरो वन वर्ग किलोमीटर का जो एरिया है वो आता है, अधिकतम क्षेत्र वाला है। दूसरे नंबर पे राजस्थान आता है, तीसरे नंबर पे देखो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि पहले नंबर पे कौन, दूसरे नंबर पे कौन। फॉर एग्जाम्पल अगर जम्मू कश्मीर ना दिया होता तो, तो आप राजस्थान करते हैं। यहां पर पूछा जाता है, जैसे कि हमने प्रीवियस Video के अंदर पूछा गया था कि भारत की सबसे लंबी तटीय रेखा कौन सी है, गुजरात की है, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश आता है। लेकिन अगर आपके सामने गुजरात दिया हो ऑप्शन में और मध्य प्रदेश दिया हो तो आप टिक किसके ऊपर करोगे? मध्य प्रदेश क्या, आंध्र प्रदेश दिया हो तो आप टिक किसके ऊपर करोगे? ऑब्वियसली गुजरात के ऊपर करोगे। लेकिन अगर गुजरात ना दिया हो तो सेकंड नंबर पे आपका टिक जाएगा ना आंसर। तो ये जो चीजें होती हैं आपको ध्यान रखनी होती है कि फर्स्ट फाइव, फर्स्ट टेन चीजें जो है वो आप लोगों को याद होनी चाहिए। भैया टॉप प्रोडक्शन के अंदर टॉप जो सबसे ज्यादा तटीय रेखा जिनकी है, ये रहा जिसमें सबसे ज्यादा वेस्टलैंड किया जाता है, तो टॉप टेन जो है, टॉप फाइव जो है वो आप लोगों को याद होनी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले नंबर पे जम्मू कश्मीर, दूसरे नंबर पे राजस्थान, तीसरे नंबर पे मध्य प्रदेश आता है, चौथे नंबर पे गुजरात आता है। तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीजें, क्लियर यहाँ पे। तो इन चीजों को ध्यान रखना है। और आपके सामने ये मैप भी लगाया गया है मैंने, बैरन लैंड हो गया, बिल्टअप एंड अर्बन हो गया, क्रॉप लैंड हो गया, डेसिडियस फॉरेस्ट हो गया, सारी चीजें जो है वो एक आपके सामने मैप लगाया गया है, इससे भी आसानी से आप समझ सकते हैं चीजों को। अब आगे चलते हैं। टेंथ क्वेश्चन कहा है कि पेट्रोलॉजी किसका अध्ययन है। पूछा जाता है कि भैया पेट्रोलॉजी हो गया वो किसके, किसे कहा जाता है। तो पेट्रोलॉजी जो है चट्टानों के अध्ययन को पेट्रोलॉजी कहते हैं। जियोलॉजी की एक शाखा होती है और इसके अंतर्गत जो है चट्टानों की उत्पत्ति, उनका सिकुड़ना, उनका फैलना, उनकी संरचना, इन सब चीजों के बारे में इसकी जो पढ़ाई की जाती है, अध्ययन किया जाता है। अच्छा, मृदा की जो लवणता है वो कैसे मापी जाती है? चालकता मापी से इसकी वो लवणता मापी जाती है। एक साइक्रोमीटर जो है एक प्रकार का इसको यूज किया जाता है आर्द्रता मापने के लिए। क्लियर, यहाँ पे आर्द्रता के लिए किसको यूज किया जाता है? साइक्रोमीटर का। लवणता किसके लिए? चालकता मापी के द्वारा मापी जाती है। क्लियर। तो ये तो थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं, सारे के अभी इतने ही आए हैं, ग्यारह के ग्यारह। खैर आने वाले टाइम में धीरे धीरे हम और भी चीजें करेंगे, अलग से एक सेशन भी करेंगे मिट्टी के ऊपर। अभी फिलहाल थोड़ा बहुत और हम जानेंगे कि अभी इतना ही करेंगे क्या नहीं, अभी काली मिट्टी, लाल मिट्टी, इन सब चीजों के बारे में हम थोड़ा बहुत जानेंगे। ये काली मिट्टी जो है वो किस कारण काली कहलाती है, क्या होता है इसके अंदर, या फिर कहें कि लाल मिट्टी किस कारण लाल कहलाती है, क्या होता है इसके अंदर। फिलहाल उससे पहले थोड़ा बहुत वन लाइनर हम बात कर लेते हैं। भारत के पूर्वी और पश्चिम घाटों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? अभी हमने कहा ना लेटराइट मिट्टी पाई जाती है।
काली मिट्टी और किस नाम से जानी जाती है? रेगूर मिट्टी के नाम से जानी जाती है, नाम पूछ लेते हैं। भारत में लाल मिट्टी सामान्यतः कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? दक्षिण पठार के पूर्वी और दक्षिण भाग में। देखिए जानना इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन में क्या पता ये ना हो कोई और क्षेत्र हो तो वो आपको देखना है, तो मैप के अकॉर्डिंग आप चीजों को समझ सकते हैं। अच्छा दोआब देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी गया है कि दोआब का क्या मतलब होता है। देखिए दो नदियों, दो नदियों के बीच की जो भूमि होती है ना, दो नदियों के जो भी, ये भी एक नदी ये भी एक नदी, जो यहाँ पर जो जो भूमि होती है ना, इसको दोआब कहा जाता है। क्लियर? तो ये हो गया आपके सामने वन लाइनर क्वेश्चन। अब थोड़ा सा हम एक बार जो भारत की जो मिट्टी है उनके बारे में हम और डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा एक बार आगे चलते हैं। ओके, तो भारत की जो मिट्टी है, एक तो देखिए जलोढ़ मिट्टी जिसको कहते हैं हम एलुवियल ऑयल, ठीक है, जलोढ़ मिट्टी आती है, पहले तो हम इसको देखते हैं जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी जिसको हम क्या कहते हैं, एलुवियल, एलुवियल सोइल कहा जाता है। क्लियर यहाँ पे। अच्छा ये कहाँ पर पाई जाती है? देखिए ये नदियों द्वारा लाई जाती है, एक तो ध्यान रखना ये नदियों द्वारा लाई जाती है। और इस मिट्टी में क्या होता है, पोटाश होता है बहुत ज्यादा। देखिए इसमें क्या होता है, पोटाश बहुत ज्यादा होता है, पोटाश होता है इसके अंदर, अरे क्या हो रहा है, हाँ इसके अंदर पोटाश बहुत ज्यादा होता है। इसमें जो है वो नाइट्रोजन और फॉर नाइट्रोजन, देखिए नाइट्रोजन हो गया, थोड़ी राइटिंग जो है वो खराब हुई पड़ी है मेरी। अच्छा आ, क्या हो गया, फॉस्फोरस हो गया, नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया, और ह्यूमस, अरे ह्यूमस जो है इनकी जो है वो कमी होती है। ह्यूमस का मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, इनकी जो है वो कमी होती है किसके अंदर, इसमें एलुवियल सोइल के अंदर। और ये भारत की जो है वो सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी होती है, ध्यान रखना किसकी, कौन सी मिट्टी होती है, सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी होती है। और भारत में लगभग 22% कितना, 22% क्षेत्र में ये पाई जाती है। और भारत का जो संपूर्ण आप मैदानी देखते हो ना, मैदानी तटीय, ये किससे बना है, जलोढ़ मिट्टी से बना हुआ है। और ये भी जलोढ़ मिट्टी भी ना दो प्रकार की होती है, ठीक है, दो प्रकार की होती है, एक होती है बांगर, एक होती है बांगर, एक होती है खादर। तो दो प्रकार की जलोढ़ मिट्टी होती है, एक होती है बांगर, एक होती है खादर। पुराने टाइप की जो मिट्टी को कहा जाता है बांगर, अरे जब से जब पुराने टाइप की होती है तो ये जो चीज होती है वो उपजाऊ भी होती है ज्यादा। और नए टाइप की मिट्टी को कहा जाता है खादर। तो ये चीजें ध्यान रखनी है, नए टाइप को क्या होता है, पुराने टाइप को क्या कहा जाता है, दो टाइप की जलोढ़ मिट्टी होती है। साथ ही साथ जलोढ़ मिट्टी की उर्वरता को देखते हुए इसको काफी ज्यादा, मतलब इसमें कौन-कौन सी फसल बोई जाती है, देखिए इसमें धान हो गया, गेहूं, मक्का, तिलहन हो गया, दाल, दालें होगी, आलू हो गए, ये जो फसलें हैं जो वो इसमें उगाई जाती हैं। तो ये हो गया आपके सामने जलोढ़ मिट्टी का एक तरीके से थोड़ा बहुत ब्रीफ इंट्रो हो गया कि जलोढ़ मिट्टी का है, क्या होता है, कितना परसेंट होता है, ये सब चीज़ें हो गई। अब एक बार इसको रफ कर देते हैं, फिर हम एक और कॉन्सेप्ट और कर लेते हैं साथ ही साथ, वो है काली मिट्टी। ठीक है, काली मिट्टी अभी हमने किया ना, काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है, काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है, और हमने देखा है कि वो कौन-कौन से क्षेत्र में और वहाँ पर कौन सी फसल सबसे ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ें हमने ध्यान रखनी है। तो ब्लैक सॉइल, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ब्लैक सॉइल कैसे बनती है। देखिए मैंने कहा ये ब्लैक सॉइल बनती है कि जो वहाँ पर विस्फोट हुआ है, क्या कहते हैं वोल्केनिक ज्वालामुखी के विस्फोट के कारण बेसाल्ट बनता है, बेसाल्ट के टूटने से काली मिट्टी का निर्माण होता है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है अपने। और इसमें इसमें क्या होता है देखना, बेसाल्ट के कारण, किसके कारण होता है, बेसाल्ट के कारण इसका निर्माण होता है क्योंकि उसके टूटने से बनता है। अब काली मिट्टी के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, देखिए इसमें होता है आयरन, ध्यान रखना है, इसमें क्या होता है आयरन होता है, इसमें होता है चूना, ठीक है, इसमें होता है चूना, और इसमें होता है एल्यूमिनियम, इसमें होता है क्या होता है एल्यूमिनियम होता है, और क्या होता है इसके अंदर, इसमें होता है मैग्नीशियम, काफ़ी चीज़ें होती हैं इसमें, इसमें क्या होता है मैग्नीशियम होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती हैं। और इस मिट्टी में जो काला रंग होता है ना, आप सोचते हो इसका काला रंग क्यों है, तो इसका काला जो रंग है वो टिटेनी, टिटेनी फेरस, मैं यहाँ लिख देता हूँ टिटे, टिटेनी, टिटेनी फेरस, टिटेनी फेरस मैग्ने, टिटेनी फेरस मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट के कारण होता है, ठीक है। और इसमें ह्यूमस काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं। और इस मिट्टी में इसको ध्यान रखना है कि कार्बनिक पदार्थों की काफ़ी ज़्यादा होती है, मतलब इसमें मात्रा जो है कार्बनिक पदार्थों की काफ़ी ज़्यादा मात्रा होती है। अब साथ ही साथ इस मिट्टी को रेगूर मिट्टी भी कहा जाता है। अभी हमने एक क्वेश्चन देखा, काली मिट्टी को और क्या इस नाम से जाना जाता है, रेगूर मिट्टी के लिए जाना जाता है। ये मिट्टी किसके लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है, कपास के लिए होती है। क्या केवल कपास ही उगता है? नहीं, इसमें आप गेहूँ, ज्वार, बाजरा ये भी उगा सकते हो। अब पूछा जाता है कि कहाँ कहाँ पर पाई जाती है, हमने ये मैप में भी देखा है। फिर भी ये हो गया गुजरात में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, पश्चिम बंगाल में, उड़ीसा, उड़ीसा के दक्षिण क्षेत्र में होता है, कर्नाटक के उत्तरी भाग में मिलती है, आंध्र प्रदेश में मिलती है ये, ठीक है, वहाँ पे समुद्री तट के पास मिल जाती है। तमिलनाडु का जो सलेम हो गया, ये जो क्षेत्र होते हैं ना, तमिलनाडु का सलेम हो गया, रामानाथपुरम हो गया, कोयम्बटूर, कोयम्बटूर हो गया, तिरुनेलवेली, तिरुनेलवेली, ये थोड़ा सा अजीब सा लगता है मेरे को, इन जिलों में भी पाई जाती है। और राजस्थान के बूंदी, बूंदी और टोंक जिलों में भी ये पाई जाती है। तो ये होगी आपके सामने काली मिट्टी। क्लियर? अरे ये क्या हो रहा है, एक मिनट, ओके इसका दब गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ओके एक बार इसको रफ कर देते हैं। और एक और मिट्टी है उसको हम और पढ़ लेते हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको कहते हैं हम रेड सॉइल। अभी हमने पढ़ा है ना रेड सॉइल के बारे में भी हमने जाना है कि रेड सॉइल क्या होती है, और रेड सॉइल का एरिया हमने देखा है, यानी लाल मिट्टी। अब यहाँ देखेंगे कि लाल जो मिट्टी होती है, इसको देखो पीली मिट्टी भी कहा जाता है। अब रेड सॉइल इसको क्यों कहा जाता है, इसके अंदर क्या ऐसा होता है, इन चीज़ों को भी हमने देख रहे हैं। देखिए इसमें रेड सॉइल के अंदर जो है वो लो ऑक्साइड, लो ऑक्साइड यानी आयरन ऑक्साइड जो है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। लो ऑक्साइड जो होता है वो काफ़ी मात्रा के आ, मात्रा में होता है। तो इस कारण क्या है, इसका जो रंग है वो लाल होता है। क्लियर? अब ये बनती क्या है, इसका जो निर्माण है वो जो क्लाइमेटिक परिवर्तन है उसके कारण जो है इसका निर्माण होता है। काफ़ी जाम जो चीज़ें जो आप देखते हो कि ज़मीन के अंदर आ, मतलब कि दरारें पड़ गई, फिर जलवायु परिवर्तन हुआ, फिर लाल मिट्टी का निर्माण होना स्टार्ट होता है यहाँ पे। क्लियर। इसके अंदर सिलिका होता है, आयरन होता है, और आयरन आयरन ऑक्साइड के कारण ही इसका नाम जो है वो लाल रंग हो गया इसका। क्लियर। अब यहाँ पर अब अगर इस मिट्टी को इसमें बहुत ज़्यादा अगर पानी डाल दिया जाता है ना, यहाँ पर पानी होता है तो ये पीली रंग की दिखाई पड़ती है, इस कारण ये जो है वो पीली रंग की मिट्टी भी इसको कहते हैं। अब ये होता है ना, आपने देखा लवणीय होती हैं या फिर अम्लीय होती है, ये किस प्रकार की मिट्टी होती है? ये अम्लीय प्रकार की मिट्टी होती है। इसमें नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया और ह्यूमस, इसकी देखिए इसमें कमी होती है। इसमें नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, ह्यूमस हो गया, इसमें कमी होती है। यह मिट्टी कहाँ पर होती है? मतलब इसके अंदर बंजर टाइप में ये जो मिट्टी है वो एक तरीके से इसमें कंसिडर किया जाता है। इसमें कम चीज़ें उगती हैं या फिर बंजर होती है। खैर काफ़ी सारे जो हैं वो केमिकल मिलाए जाते हैं इस मिट्टी में ताकि जो है यहाँ से फसलें उगाई जा सकें। कि इसमें कौन कौन सी फसलें उगाई जा रही हैं? कपास भी, गेहूं भी, दालें भी, मोटे अनाज भी इसमें उगाए जाते हैं। कहाँ कहाँ पाई जाती है मैप में भी देखेंगे, फिर भी मैं बता देता हूँ। देखो भारत में ये आंध्र प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया। मध्य प्रदेश का जैसे पूर्वी भाग होते हैं ना, वहाँ पर मेघालय की जो आपने वो पहाड़ियाँ सुनी है ना, गारो खासी जयंतियाँ, वहाँ पर भी होती है। कर्नाटक के कुछ क्षेत्र में भी ये पाई जाती है, नागालैंड में हो गया, राजस्थान में, राजस्थान का अरावली क्षेत्र होता है ना, वहाँ पर होगी, महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, तो यहाँ पर भी ये पाई जाती है। और चूना का इस्तेमाल करके जो है वो लाल मिट्टी की उर्वरता बढ़ाई जाती है। पूछ लिया जाता है कि भाई लाल मिट्टी कम उपजाऊ होती है तो क्या इसके अंदर मिलाएं, तो चूना, तो चूना अगर हम इसके अंदर मिला देते हैं तो इसकी जो है वो फर्टिलिटी जो है वो बढ़ जाती है। तो ये हो गया आपके सामने लाल मिट्टी। तो हमने कौन कौन सी कर ली, हमने कर ली जलोढ़ मिट्टी कर ली, काली मिट्टी कर ली, हमने लाल मिट्टी कर ली। चीज़ों को ध्यान रखना है कि काली मिट्टी को काली मिट्टी क्यों कहा जाता है, क्या होता है उसके अंदर टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट होता है। लाल मिट्टी को लाल मिट्टी क्यों कहते हैं, क्योंकि भैया लो ऑक्साइड होता है इसके अंदर। लाल मिट्टी के अंदर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पानी भर जाता है तो पीली दिखाई पड़ती है, तो इसको पीली मिट्टी कहने लग जाते हैं। अब एक और मिट्टी रह गई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको कहते हैं हम लेटराइट मिट्टी। ठीक है, इस मिट्टी को कहते हैं लेटराइट सॉइल, लेटराइट सॉइल। अच्छा, अब इसको देख लेते हैं, इसका निर्माण कैसे होता है। देखिए मानसूनी जो आपने देखा ना आर्द्रता और जो ड्राई जो मतलब कि एरिया होता है वहां पर इस ये मिट्टी जो है वो पाई जाती है। इसमें आयरन होता है, इसमें सिलिका भी होता है, ये हमने देखा है। क्लियर। गहरी लाल लेटराइट में लो ऑक्साइड और पोटास की भी बहुत ज़्यादा मात्रा पाई जाती है, इसमें उर्वरता कम होती है। लेकिन आप और आप देखें ना, इसके निचले भाग में चलते हैं तो निचले भाग के, ये भारत के निचले भाग में तो ये थोड़ी बहुत इसमें खेती की जाती है। सफ़ेद लेटराइट की देखिए लाल में जो होती है वो एक ये होती देखी जाती है ना यहाँ पर, शैल जो होते हैं वो टूटते हैं और इस कारण जो है वो गहरी लाल मिट्टी बनती, गहरी लाल लेटराइट मिट्टी बनती है, सफेद लेटराइट मिट्टी भी बनती है, ध्यान रखना है यहाँ पे। और भूमिगत जलवायु लेटराइट, इनमें तीन चीजों में इसका वो किया गया है वर्गीकरण। गहरी लाल मिट्टी होगी, सफेद लेटराइट मिट्टी होगी, भूमिगत जलवायु लेटराइट मिट्टी होगी। गहरी लाल जो लेटराइट मिट्टी होती है उसके अंदर तो लो ऑक्साइड होता है, पोटास, देखिए लो ऑक्साइड के कारण ही लाल मिट्टी बनती है, तो लो ऑक्साइड हो गया, पोटास की मात्रा होती है इसके कारण, उर्वरता इसके अंदर कम होती है और निचले भाग में पाई जाती है। सफेद की, सफेद लेटराइट मिट्टी होती है उसमें लो ऑक्साइड तो वैसे ही नहीं मिलेगा, उर्वरता कम होती है, सबसे ज्यादा कम होती है। अच्छा, केओलिन के कारण, केओलिन ध्यान रखना, इसमें जो व्हाइट लेटराइट होती है ना, व्हाइट लेटराइट भी होती है, तो व्हाइट लेटराइट जो होती है वो, अच्छा मैं लिख नहीं रहा हूँ इसको, चीज़ें जो आपको लिख लेनी है। केओलिन, केओलिन के कारण जो है इसका रंग जो है वो सफ़ेद होता है। अब क्लियर हो गया इन चीज़ों के बारे में, ओके। तो लेटराइट जो मिट्टी है उसके अंदर चाय होगी, इलायची होगी, काजू होगी, इन सब चीज़ों की जो वो है खेती की जाती है। तो ये सारी जो इंपॉर्टेंट मिट्टी है मैंने आप लोगों को इसी लेक्चर में करा दी है। आई होप सो आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। समझ में आई होंगी तो भैया क्या करें, थोड़ा बहुत हमारा भी मोराल बढ़ा दीजिए, कैसे, लाइक करके, सब्सक्राइब करके चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए किसको भैया, चैनल को भी और वीडियो को भी। और हाँ, जाते जाते एक बार और फिर से पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक चैनल दिया मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए उसे, वहाँ से आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you for watching this video.